salman khan चाहे कितने ही बड़े सुपरस्टार क्यों ना हो, लेकिन शादी के मामले में salman के पेरेंट्स को भी वही सवाल पूछे जाते हैं जो आमतौर पर सोसाइटी में अगर किसी के बच्चे की शादी लंबे समय तक नहीं हुई तो सोसाइटी वाले पूछते हैं। एक्चुअली Salim Khan से भी अक्सर इंटरव्यूज में salman की शादी को लेकर सवाल पूछा जाता है और अब latest इंटरव्यू में salman khan के पिता Salim Khan ने बताया है कि क्यों उनके 58 ईयर ओल्ड सुपरस्टार son आज तक बैचलर है। Salim Khan ने salman की चॉइस ऑफ गर्ल के बारे में जो बात बताई है उसे सुनकर लगता है कि salman को एक डेडिकेटेड वाइफ चाहिए, एक हाउस वाइफ चाहिए, वर्किंग वुमेन तो उन्हें बिल्कुल नहीं चाहिए। Salim Khan ने बताया कि salman को ऐसी बीवी चाहिए जो घर पर रहकर परिवार का ध्यान रखे, बच्चों को देखे, बच्चों की परवरिश करे, बच्चों को पढ़ाए लिखाए, घर में खाना बनाए, ठीक वैसे ही जैसे salman khan की मदर ने किया है। यानी कि salman khan को एक कमिटेड वाइफ चाहिए। salman khan के इतने सारे रिश्ते रहे हैं, उन पर बात करते हुए Salim Khan ने कहा कि salman khan अट्रैक्ट बहुत जल्दी हो जाता है और इस अट्रैक्शन के चक्कर में ही उनके रिलेशनशिप तो बन जाते हैं, लेकिन शादी के कमिटमेंट से उन्हें फोबिया है, उन्हें डर लगता है इस बात का कि जिस तरीके से उनकी मदर घर परिवार को डेडिकेट रही है, क्या आज की लड़की वैसा डेडिकेशन दिखाएगी। Salim Khan साहब कहते हैं कि आज की दुनिया में ऐसी लड़कियां मिलना मुश्किल है। यानी कि बातों ही बातों में Salim Khan ने कह दिया कि अब तो salman khan शादी करने ही नहीं वाले हैं। हालांकि salman एक सुपरस्टार है और उनकी फैन फॉलोइंग जबरदस्त है। salman की फैंस में भी ऐसी कई लड़कियां होंगी जिन्हें ऐसा ही लड़का चाहिए होगा जिसके लिए वो घर पर रहे, खाना बनाए, उनके बच्चे देखे और उन्हें पढ़ाए, यानी कि एक हाउसवाइफ बनकर रहे। salman khan बस बोल के तो दिखाए कि उन्हें कैसी लड़की चाहिए, लड़कियों की उनके लिए तो लाइन ही लग जाएगी।